हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा, आज के दिन भी बहुत सारे वीडियोस अपलोड हो चुके हैं। येस बैंक से रिलेटेड भी धमाकेदार हम लोग को खबर यहाँ पे देखने को मिली है, तो सारे वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes को भी फॉलो कर सकते हो। लिंक ऊपर आई बटन पे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों जगह पे आपको मिल जाएगी। सो दोस्तों, फाइनली अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे बात होने वाली दोस्तों RELIANCE इंडस्ट्रीज़ के बारे में। यस, बहुत सारे लोगों के अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन रहते हैं कि ऐसा कौन सा स्टॉक है जो कि यहाँ पे ऊपर भागने के चांसेस ज़्यादा है, जो कि अभी तक हम लोग को शांत देखने को मिला है। तो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है RELIANCE INDUSTRY ये, ये उसी टाइप का यहाँ पे स्टॉक ज़रूर नज़र आता है। अगर आप इसका चार्ट पैटर्न भी देखोगे बहुत ही ईजिली, मतलब छः महीने का चार्ट पैटर्न जहाँ पे मार्केट इतने तेज़ी से भागा एंड RELIANCE जो कि Stock Market का नंबर वन शेयर है एज पर मार्केट कैपिटलाइजेशन, वो स्टॉक हम लोगों को यहाँ पे लगभग नौ परसेंट साढ़े आठ परसेंट नीचे गिरते हुए देखने को मिल रहा है। तो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं इसके पीछे का वजह बताने की कोई ज़रूरत नहीं है, सभी लोगों को यहाँ पे पता है। सो, अगर हम लोग बात करें एक साल की भी, तो वो भी आप देख सकते हैं। देखिए ओवरऑल रिटर्न तो अच्छी है, नाइन्टी परसेंट ही है। मैं वापस आपको दिखाना चाहूँगा रिटर्न्स, एक सेकेंड। ऑल राइट, आप यहाँ पे देख सकते हो 89 टू 90 परसेंट की रिटर्न, एक साल के रिटर्न में कोई कमतरता नहीं है। बट अगर देखा जाए तो एक्चुअल में वो एक साल के रिटर्न्स है ही नहीं। वो अगर हम लोग देखा जाए तो ये आ, हम लोग कह सकते हैं छः महीने के रिटर्न्स है, क्योंकि अभी मैंने आपको दिखा ना ये छः महीने तो यहाँ पे लगभग नाइन परसेंट तो माइनस में चल रहे हैं। सो ये जितने रिटर्न नाइन्टी परसेंट हम लोग को यहाँ पे RELIANCE दिखाते हुए देखने को मिल रहा है, ये तो मात्र ये जो छः महीना है उसमें ही हम लोग को RELIANCE का परफॉर्मेंस देखने को मिला था, जहाँ पे लगभग हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा, मतलब पैसा डबल से भी ज़्यादा यहाँ पे हो चुका था। सो ये साफ साफ जग मतलब चीज़ें हमको दिखाता है यहाँ पे कि RELIANCE की अगर हम लोग बात करें एक साल के चार्ट पैटर्न में, तो हम लोग को बहुत बड़े कंसोलिडेशन फेज में ये कंपनी छः महीने में यहाँ पे देखने को मिल चुकी है। एंड इसके पीछे का रीज़न भी आप सभी लोगों को मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। एक रीज़न नहीं है यहाँ पे, बल्कि हम लोग को तीन तीन रीज़न भी देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं, उसी को हम लोग को यहाँ पे देखना है। एंड बहुत बड़ी कोई तो वजह भी है जिसके चलते यहाँ पे बताया जा रहा है कि RELIANCE INDUSTRY में अभी हम लोग को यहाँ पे एक अच्छी खासी तेज़ी भी यहाँ पे देखने को मिल जाती है अगर कंपनी के जो क्वार्टर फोर के नंबर्स है वो बहुत शानदार आ जाते हैं तो। यस दोस्तों, यहाँ पे ऐसी क्या चीज़ होने वाली है उसी से रिलेटेड बात करने वाला हूँ, बट उससे पहले हम लोग देख लेते हैं फर्स्ट अप्रैल आज के दिन थर्टी फाइव परसेंट की डिलीवरीज हम लोग को RELIANCE INDUSTRY में देखने को मिल रही है। ट्वेंटी ट्वेंटी आज का यहाँ पे ये प्राइस है शेयर का। एंड सितंबर सिक्सटीन सितंबर से ये कंपनी हम लोग को, मतलब ज़्यादा दूर नहीं है, दो हज़ार पे ही है एंड दो हज़ार तीन सौ का ही इसका हाई है। बट उसी एक रेंज में आप सभी लोगों को पता है यूसी, यूसी मतलब अपर सर्किट नहीं, अनसर्टेनिटी। सो अनसर्टेनिटी किसी भी स्टॉक के साथ चिपक जाती है तो आप लोगों को पता है वो एक ही दायरे में हम लोग को देखते हुए देखने को मिल जाता है। सो फिलहाल RELIANCE INDUSTRY की अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है RELIANCE का JIO का बिजनेस, क्या JIO का बिजनेस खराब है? बिल्कुल नहीं। हाँ, हम लोग जरूर कह सकते हैं कि एयरटेल ने अच्छा खासा उनको कंपटीशन दिया है एंड एयरटेल अगर हम लोग बात करें तो RELIANCE की JIO को उन्होंने ओवरटेक भी यहाँ पे कर लिया है। इसके बहुत सारे रीजंस भी है, नेटवर्किंग के भी रीजंस है, बिजनेस का भी रीजन है एंड पॉलिटिकली भी रीजन है। सो JIO का बिजनेस अगर हम लोग बात करें तो JIO का बिजनेस अभी भी बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे चल रहा है एंड आने वाले जो फ्यूचर है उसमें भी ये कंटिन्यू यहाँ पे कर सकते हैं। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो ओ टू सी बिजनेस, अभी RELIANCE ने यहाँ पे ओ टू सी को सेपरेट करने की यहाँ पे बात कर ली है, बट अगर हम लोग बात करें तो सऊदी अरेमको उससे रिलेटेड जो हम लोगों ने अनाउंसमेंट देखी थी कई एजीएम पहले, वो अभी तक फुलफिल नहीं हुई because of corona lockdown, valuation में बहुत सारी गड़बड़े। एंड फाइनली अभी हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे क्रूड ऑयल 65 डॉलर्स पे हम लोगों को अगर स्टेबल होते हुए देखने को मिला तो बहुत सारे एक्सपर्ट का मानना है कि सऊदी अरबको की डील यहाँ पे एग्जीक्यूट होते हुए देखने को मिल सकती है। बहुत सारे एक्सपर्ट ने जो बातें बोली वो वो बिल्कुल सही है। अगर ये डील कैंसिल होना होती तो पहले ही हो जाती, अभी इतना डिले हो चुकी है। सो आप लोग पकड़ के चलो ये डील का एग्जीक्यूशन आप लोगों को आज नहीं तो कल नहीं तो परसों कभी ना कभी इससे रिलेटेड पॉजिटिव खबर देखने को मिलने वाली है। सो ओ टू सी से रिलेटेड भी जो हम लोग को फिलहाल चीज़ें अटकती हुई देखने को मिल रही है उससे रिलेटेड भी पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पे फ्यूचर में डेफिनेटली आने वाली है, सिर्फ टाइम का फर्क यहाँ पे पड़ने वाला है। एंड अगर हम लोग आखिरी बात करें, यस, इसने सबसे ज़्यादा सिरदर्द यहाँ पे करके रखा है वो है RELIANCE RETAIL. फ्यूचर रिटेल के साथ करार करके एंड अमेजॉन ने जिस तरीके से ये सारी चीज़ें हम लोग को कोर्ट मैटर में यहाँ पे देखने को मिल रही है, इसके चलते RELIANCE का बहुत ज़्यादा नुकसान भी यहाँ पे हुआ है। बट जो एक्सपर्ट ने यहाँ पे जो बातें बोली है वो बहुत ही सही बोली है। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो मार्केट में ऐसी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे चलती रहती है, बहुत सारी चीज़ें। अगर टाटा ग्रुप की भी बात करें तो एसपी ग्रुप से उनकी अनबन यहाँ पे चल रही थी, एचडीएफसी बैंक में भी बीच में बहुत सारे इश्यूज हुए थे, बट कोई भी स्टॉक हमेशा के लिए उसी रेंज में फंसता नहीं है। सो RELIANCE INDUSTRY की अगर हम लोग बात करें तो बहुत ज़्यादा लंबा कंसोलिडेशन फेज RELIANCE INDUSTRY ने यहाँ पे दिखा दिया छः महीने का। एंड इस वक्त अगर RELIANCE INDUSTRY क्वार्टर फोर के नंबर्स अच्छे दिखा देते, उम्मीद से बेहतर दिखा देते हैं, या फिर हम लोग कह सकते हैं अच्छे भी दिखा देते हैं, quarter on quarter year on year basis अगर कंपनी ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया, सो पकड़ लेना दोस्तों यहाँ पे RELIANCE INDUSTRY में बहुत बड़ी तेजी यहाँ पे आने वाली है। क्योंकि जो भी चीज़ें यहाँ पे RELIANCE INDUSTRY से रिलेटेड जो फैक्टर होनी थी, मतलब हम लोग बोलते हैं ना कि यहाँ पे ये चीज़ें अटकने वाली, अभी सभी लोगों को पता है कि फ्यूचर के साथ उनका जो डील है वो यहाँ पे दिसंबर 21 तक भी कंप्लीट होगा कि नहीं, ये भी हम लोग पकड़ के मतलब चलने वाले कि यहाँ पे जो कोर्ट मैटर रहता है उसका आंसर कभी भी इजीली हम लोग को देखने को नहीं मिलता है। अभी तो फिलहाल हाई कोर्ट है, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट होगा, सो ये लंबा खींचने वाला ही है। सो ये सारी चीज़ें ऑलरेडी यहाँ पे फैक्टर हो चुकी है। छः महीने में RELIANCE ने बहुत कुछ नुकसान यहाँ पे ऑलरेडी उठा लिया है। अगर देखा जाए तो जब मार्केट में कोई अच्छे शेयर्स भी अगर हम लोग बात करें, मतलब जो फंडामेंटल स्ट्रांग नहीं है वो भी मार्केट के रैली में जिन्होंने पार्टिसिपेट किया वहाँ पे RELIANCE शांत यहाँ पे बैठा हुआ है। सो हम लोग जरूर कह सकते हैं ये एक बहुत ही साइलेंट बॉम्ब की तरह यहाँ पे परफॉर्मेंस यहाँ पे देने वाला है। एंड क्वार्टर फोर के नंबर्स अगर RELIANCE ने अच्छे दिखाए तो डेफिनेटली आप लोग यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि एक बहुत ज़बरदस्त जंप RELIANCE INDUSTRY में यहाँ पे आ सकती है, जो कि पिछले छः महीने से जितना भी उन्होंने यहाँ पे नुकसान किया, नुकसान मतलब एक कंसोलिडेशन फेज में देखने को मिला है, वो यहाँ पे भर के RELIANCE INDUSTRY बहुत बड़ी जंप करके ढाई हज़ार तक भी यहाँ पे जा सकता है। सो मैं वापस कह रहा हूँ दोस्तों, ये हर एक किसी की अपनी अपनी स्टडी होती है। मैं अगेन ये भी बताना चाहूँगा कि RELIANCE INDUSTRY कोई ख़त्म नहीं होने वाला है। जो मैं हमेशा कहता हूँ कि ये यहाँ से शुरुआत करके यहाँ से वो पहुँचना चाहते हैं, पहले वो ऐसे डायरेक्टली जाने वाले थे, अभी उनको घूम फिर के जाना पड़ेगा एंड यहाँ पे ज़्यादा टाइम लग सकता है, बट वो डेफिनेटली अपने जो मंजिल है वहाँ तक पहुँचेंगे ही पहुँचेंगे। एक साल नहीं, दो साल लग सकते हैं, तीन साल लग सकते हैं, बट ज़रूर वहाँ पे अब वो अपने मंजिल को हासिल कर ही लेंगे। सो यहाँ पे ज़रूर ये तीनों चीज़ों को हम अगर हम लोग यहाँ पे स्टडी करके देखें, सो यहाँ पे अगर हम लोग कह भी सकते हैं, जेएम फाइनेंशियल्स ने भी बताया कि RELIANCE का टारगेट समवेयर अराउंड ढाई हज़ार तक हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। जेफरीज की भी बात करें तो आप सभी लोगों को पता है जेफरीज ने भी यहाँ पे बोल दिया कि RELIANCE के जो रिटेल की वजह से यहाँ पे फिलहाल जो प्रॉब्लम हो रहा है वो भी हम लोग को सॉर्ट होते हुए यहाँ पे देखने को मिल सकता है, क्योंकि वो ऑलरेडी RELIANCE RETAIL के वैल्यूएशन को अगर हम लोग निकाले तो वो भी बहुत ही ज़बरदस्त है, इवन अगर हम लोग फ्यूचर रिटेल को कंसिडर ना भी करें तो। सो ये सारी चीज़ों को अगर हम लोग जोड़ के देख ले तो एक बात मैं ज़रूर पक्का आपको यहाँ पे कहना चाहूँगा, अपनी खुद की स्टडी के हिसाब से आपने मुझे कोई ब्लाइंडली फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, वो एक गलत बात रहेगी। बट हम लोग ज़रूर कह सकते हैं इस वक्त के क्वार्टर फोर के नंबर RELIANCE के लिए बहुत ही ज़्यादा क्रूशल रहने वाले हैं। यहाँ पे अगर नंबर अच्छे आ गए दोस्तों, बिलीव मी यहाँ पे बहुत अच्छी खासी तेज़ी यहाँ पे आ सकती है, जो कि नॉर्मल नंबर्स हम लोगों ने जितने अभी भी यहाँ पे देखे उससे भी अच्छी तेज़ी हम लोग को यहाँ पे देखने को भी मिल सकती है। क्योंकि जैसे मैंने आप लोगों को कहा, जो जितने भी ये प्रॉब्लम वाली सिचुएशन है वो ऑलरेडी हम लोग को सारी चीज़ें यहाँ पे फैक्टर होते हुए देखने को मिली है। अभी सिर्फ और सिर्फ RELIANCE के नंबर्स के ऊपर यहाँ पे सभी लोगों का ध्यान है। अगर RELIANCE ने नंबर दिखा दिए कि वाकई में वो अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, वहाँ पे ग्रोथ अगर हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रही है, सो डेफिनेटली RELIANCE में हम लोगों को एक ज़बरदस्त धमाका भी यहाँ पे आते हुए समय में देखने को भी मिल सकता है। सो ज़रूर आप लोगों ने RELIANCE INDUSTRY के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस यहाँ पे फिलहाल बना के रखना है। सो आशा करता हूँ दोस्तों RELIANCE INDUSTRY से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट बातें थी वो आपको पसंद आएगी, तो ज़रूर वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।